हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी? स्वागत करते हैं आप सभी के जी क्विज में। तो फ्रेंड, आज जो है कि बिहार D.El.Ed एंट्रेंस एग्जाम्स के लिए स्पेशल 2023 में जो भी एंट्रेंस एग्जाम देने वाले हैं, आज की इस सेट को कंप्लीट आपसे ज़रूर कवर कीजिएगा, क्योंकि बिल्कुल आपके एग्जाम की तरह ये आपको दिया जा रहा है। GK GS का ये सेट रहने वाला है, ध्यान रखिएगा। सोशल साइंस प्लस में साइंस का ये क्वेश्चन है, तो इसे कंप्लीट आपसे ज़रूर कवर कीजिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है आपके एग्जाम्स के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज के इस लेक्चर को हम सभी। और देखिए, आप सभी के लिए एप्लीकेशन पे भी क्लासेस चल रहे हैं, जो क्लास को ज्वाइन करना चाहते हैं जाइए ज्वाइन कीजिए, संपूर्ण तैयारी कीजिए मिनिमम फी में, बेस्ट कंटेंट के साथ में। ज्वाइन कैसे करना है, वीडियो बना हुआ वीडियो को देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में प्लस में कमेंट बॉक्स में पिन किया हुआ है। अन्यथा आप सभी एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हैं Yuvashakti GK Quiz सर्च करके। तो चलिए शुरू करते हैं। आइए आज की सेट का फर्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान में सर्वाधिक प्रभाव निम्न में से किसका माना जाता है? अगर इन सेट में किसी भी क्वेश्चन का आंसर पता हो तो अपना आंसर आप सभी नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए बताएंगे इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे भारत सरकार अधिनियम 1935 को माना जाता है, ध्यान रखिएगा, क्योंकि अभी जो संविधान में लिया गया है लगभग दो बट्टा तीन भाग जो है फ्रेंड वो भारत सरकार अधिनियम 1935 से ही लिया गया है, ध्यान रखिएगा। जैसे क्या लिया गया है, संगठनात्मक सरकार की स्थापना, केंद्र में द्वैत शासन की स्थापना, प्लस में द्विसदनीय केंद्रीय विधानमंडल लिया गया है, केंद्र एवं प्रांतों में शक्तियों का विभाजन से संबंधित तत्व जो लिया गया है वो भारत सरकार अधिनियम से ही लिया गया 1935 से। क्लियर है। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय संविधान द्वारा प्रारंभ में कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए थे फ्रेंड? प्रारंभ की बात किया जा रहा है तो उस समय सात मौलिक अधिकार था, ध्यान रखिएगा आप सभी। कितने मौलिक अधिकार थे? सात मौलिक अधिकार। अभी कितने हैं? छह मौलिक अधिकार है, ध्यान रखिएगा। हटाया गया क्या? संपत्ति के अधिकार को हटाया गया, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो किसे हटाया गया है? संपत्ति के अधिकार को हटाया गया था। कब? चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर में। चौवालीसवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ अठहत्तर के द्वारा संपत्ति के अधिकार को हटाकर क्या किया? कानूनी अधिकार कर दिया है, ध्यान रखिएगा। अभी मेरे पास छह मौलिक अधिकार है। कौन कौन सा है? समानता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति तथा शिक्षा संबंधित अधिकार, उसके बाद संवैधानिक उपचारों का अधिकार। तो ये अभी छह अधिकार हैं। संपत्ति के अधिकार को हटा के कानूनी अधिकार में दे दिया गया। अगला है कि राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में कौन सा गांधीवादी दर्शन पर आधारित नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन में डी हो जाएंगे मजदूरों का संरक्षण। ये जो है फ्रेंड गांधीवादी दर्शन पर आधारित नहीं है, जबकि पंचायतों का गठन, ग्रामीण उद्योग को बढ़ावा देना, कृषि एवं पशुपालन का संगठन, ये सभी क्या है? गांधीवादी दर्शन पर आधारित है। ऑप्शन में डी राइट आंसर है फ्रेंड। अगला है कि केंद्र सरकार किसकी सिफारिशों के आधार पर भारत की समेकित निधि से राज्यों की सहायता अनुदान देती है?
तो ये जो देती है फ्रेंड वित्त आयोग की सिफारिश पर ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑप्शन में ए राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत में अपशिष्ट शक्तियां निहित होती है। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे केंद्र सरकार में निहित होती है। ऑप्शन में ए राइट आंसर है। देखिए आप सभी के लिए इसके अलावा जो कि फ्रेंड अभी तक में तेरह स्पेशल प्रैक्टिस सेट आपको दे दिया गया है, जो कि सारे सेलेक्टेड प्रैक्टिस सेट हैं, आप सभी उसे जरूर सॉल्व कर लीजिएगा। प्रैक्टिस सेट का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, सारा प्लेलिस्ट में ऐड कर दिए। तो तेरह प्रैक्टिस सेट हो चुका है, आप सभी जरूर उसे कवर कर लीजिएगा। अगला है कि भारत सरकार का मुख्य कानूनी सलाहकार किसे माना जाता है? तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सी हो जाएंगे, भारत के महान्यायवादी को माना जाता है। ध्यान रखिएगा आप सभी, अनुच्छेद छिहत्तर के तहत, अनुच्छेद छिहत्तर के तहत जो फ्रेंड वो राष्ट्रपति नियुक्ति करता है भारत के महान्यायवादी को, कानूनी मामलों में परामर्श देने के लिए करता है। क्लियर है? अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड, वीडियो को लाइक करके आप सभी शेयर जरूर कर दीजिएगा, आपका एक लाइक मोटिवेशन कराता है फ्रेंड, तो लाइक आप सभी जरूर कीजिएगा वीडियो को। अगला क्वेश्चन देखिए, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अनुसार राज्य विधान परिषद बनाई या समाप्त की जा सकती है? तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे अनुच्छेद एक सौ उनहत्तर के तहत राज्य विधान परिषद बनाई जा सकती है या समाप्त की जा सकती है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर एट, भारतीय संविधान के किस भाग में केंद्रशासित प्रदेशों के बारे में बताया गया है? राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे भाग आठ में जो है फ्रेंड वो केंद्रशासित प्रदेशों के बारे में बताया गया है। अगला क्वेश्चन है, कोका कोला जैसे पदार्थों में किस अम्ल की उपस्थिति के कारण खट्टा स्वाद का अनुभव होता है? राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे फास्फोरिक अम्ल की उपस्थिति के कारण जो है फ्रेंड वो खट्टा स्वाद होता है। ध्यान रखिएगा आप सभी। और फास्फोरिक अम्ल का सूत्र क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा आप सभी H three P O four होता है। तो याद रखिएगा आप सभी H three P O four होता है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल होता है। तो इलेक्ट्रॉन का एंटी पार्टिकल जो होता है फ्रेंड वो पॉजिट्रॉन होता है। बी राइट आंसर है। तो जो भी ऑप्शन में बी को टिक करे बिल्कुल राइट आंसर है, पॉजिट्रॉन होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि ब्रह्मांड में सर्वाधिक तत्व पाया जाने वाला तत्व कौन सा है? ब्रह्मांड की बात किया जा रहा है तो ए राइट आंसर है हाइड्रोजन पाया जाता है ब्रह्मांड में। ध्यान रखिएगा आप सभी, हाइड्रोजन ब्रह्मांड में सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। पर अगर वायुमंडलीय की बात करें कि वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में क्या पाया जाता है तो नाइट्रोजन है। पृथ्वी के वायुमंडल में सबसे अधिक मात्रा में नाइट्रोजन है और जबकि ब्रह्मांड में सर्वाधिक मात्रा में हाइड्रोजन है। अगला क्वेश्चन देखिए, स्थिर ताप पर गैस की नियत मात्रा का आयतन उसके दाब के व्युत्क्रमानुपाती होता है, यह नियम क्या कहलाता है?
चलिए बताएंगे इस नियम को क्या कहते हैं हम सभी। तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे बॉयल का नियम कहा जाता है फ्रेंड। किसका नियम कहा जाता है? बॉयल का नियम कहा जाता है। अगला है कि धुआं किस प्रकार के विलयन का उदाहरण है। चलिए क्वेश्चन में तेरह के लिए आप राइट आंसर बताएंगे। देखिए पूरा डेढ़ सौ क्वेश्चन का आपको पीडीएफ टेलीग्राम पे दे देंगे, तो वहां से जाके आप सभी डाउनलोड कर लीजिएगा। टेलीग्राम का नाम Yuvashakti GK Quiz है, लिंक डिस्क्रिप्शन में भी है टेलीग्राम का, आप सभी जरूर जाके इसे डाउनलोड करके रिवाइज कीजिएगा। तो धुआं किस प्रकार के विलयन का उदाहरण है? तो गैस में ठोस का उदाहरण है। ऑप्शन में बी राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, ऑक्सीकरण तथा अवकरण दोनों जैसा आचरण करने वाला पदार्थ निम्न में से कौन नहीं है? राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे नाइट्रिक अम्ल नहीं है, ध्यान रखिएगा आप सभी। ऑक्सीकरण तथा अवकरण दोनों जैसा आचरण करने वाला पदार्थ नाइट्रिक अम्ल नहीं है, जबकि हाइड्रोजन सल्फाइड है, हाइड्रोजन पेरोक्साइड है और सल्फर डाइऑक्साइड है। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो right answer option number A हो जाएंगे Lord William Bentinck. Friend Lord William Bentinck जो है ये भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे, ध्यान रखिएगा आप सभी। लॉर्ड कैनिंग कौन था? तो ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल तथा प्रथम वाइसराय थे, ध्यान रखिएगा। चक्रवर्ती राजगोपालाचारी कौन थे? तो ये स्वतंत्र भारत के प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल थे। लॉर्ड माउंटबेटन कौन थे? तो ये स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल था लॉर्ड माउंटबेटन और अंतिम वाइसराय था, ध्यान रखिएगा आप सभी लॉर्ड माउंटबेटन। अगला क्वेश्चन देखिए, भारत की प्रथम महिला आईपीएस कौन थी फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे किरण बेदी। फ्रेंड किरण बेदी जो है ये भारत की प्रथम महिला आईपीएस थी। अन्ना जॉर्ज कौन थी? तो ये भारत की प्रथम महिला आईएएस थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। फातिमा बीबी कौन थी? तो ये सुप्रीम कोर्ट की प्रथम महिला न्यायाधीश थी। लीला सेठ कौन थी? तो ये उच्च न्यायालय की प्रथम महिला मुख्य न्यायाधीश थी लीला सेठ। अगला है कागजी मुद्रा जारी करने वाला प्रथम देश कौन सा है फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे चीन। देखिए चीन कागजी मुद्रा जारी करने वाला प्रथम देश है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला क्वेश्चन देखिए, फॉल बैक शब्द निम्न में से किस खेल से संबंधित है? तो ये संबंधित है कुश्ती से। तो फॉल बैक जो संबंधित है वो किससे संबंधित है? कुश्ती से संबंधित है, ध्यान रखिएगा आप सभी। इसके अलावा पुल, चीत ये सभी कुश्ती से ही संबंधित हैं। अगला है कि भारत ने सर्वप्रथम किस वर्ष राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया था फ्रेंड?
तो राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे 1934 में। 1934 में भारत ने पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों में भाग लिया था, ध्यान रखिएगा। प्रथम राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन जो हुआ था वो 1930 में हुआ था। कहाँ पे? ये हुआ था हेमिल्टन में, जो कनाडा में पड़ता है। वहीं पर पहली बार राष्ट्रमंडल खेलों का आयोजन किया गया था 1930 में, पर भारत ने 1934 में भाग लिया था चार साल बाद। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर 45। जितना भी जनरल अवेयरनेस का पोर्शन है वो सारा पोर्शन आपको हम कवर करवाने वाले हैं। भारत के किस राज्य का समुद्री तटरेखा सबसे अधिक लंबा है? राइट आंसर ऑप्शन में से जाएंगे गुजरात। गुजरात का जो है कि तटरेखा सबसे लंबा है, ध्यान रखिएगा आप सभी। और भारत का नो राज्य जो है तटरेखा से लगा हुआ है। सबसे छोटा कौन सा है? तो गोवा है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, गोवा सबसे छोटा तटीय राज्य वाला है, ध्यान रखिएगा आप सभी। और भारत का नौ राज्य जो समुद्री तट से लगा हुआ है, कौन कौन सा राज्य है? गुजरात है, महाराष्ट्र है, गोवा है, कर्नाटक है, केरल है, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल है। तो ये नौ राज्य लगा हुआ है। अगला क्वेश्चन देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? पर्वत दर्रा दिया हुआ है और राज दिया हुआ है। देखिए सिपकिला दर्रा हिमाचल प्रदेश में बिल्कुल सही है, बोमडिला दर्रा अरुणाचल प्रदेश में बिल्कुल सही है, पर नाथुला दर्रा मेघालय में ये गलत है। नाथुला दर्रा कहाँ पे है? सिक्किम में है। तो ध्यान रखिएगा आप सभी, नाथुला दर्रा जो है वो सिक्किम में, ना कि मेघालय में है, याद रखिएगा आप सभी। जो जिला कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में है। क्लियर है? तो याद रखिएगा नाथुला सिक्किम में। अगला क्वेश्चन देखिए, सुबनसिरी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? तो सुबनसिरी जो सहायक नदी है ब्रह्मपुत्र की सहायक नदी है, ऑप्शन में ए राइट आंसर है। अगला है कि भारत में सर्वाधिक भू क्षेत्र में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है, ध्यान रखिएगा। तो भारत में सर्वाधिक भू क्षेत्र में कौन सी मिट्टी पाई जाती है? जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। लगभग बयालीस प्रतिशत भागों पर जलोढ़ मिट्टी है फ्रेंड, ध्यान रखिएगा। और ये मिट्टी जो है कि किसके लिए उपयोगी है? तो जैसे हो गया धान, गेहूं, गन्ना, आलू, तिलहन, दलहन, ये सभी उपजाऊ के लिए उपयोगी माना जाता है इस मिट्टी को। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी जल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर में नहीं है? इनमें से कौन सी जल विद्युत परियोजना जो है फ्रेंड वो जम्मू कश्मीर में नहीं है? तो right answer option number D हो जाएंगे पार्वती। पार्वती जल विद्युत परियोजना जम्मू कश्मीर में नहीं है, ये कहाँ पे है? हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में है, ध्यान रखिएगा आप सभी। क्लियर है? जम्मू कश्मीर में कौन कौन सा है? सलाल है, उरी है, दुलहस्ती है, ये सभी जम्मू कश्मीर में है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस राष्ट्रीय जलमार्ग की लंबाई सर्वाधिक है?
राष्ट्रीय जलमार्ग की लंबाई सर्वाधिक है? तो right answer option number D हो जाएंगे एन डब्ल्यू फोर, यानी कि राष्ट्रीय जलमार्ग फोर की लंबाई सबसे अधिक है। कितनी है? अट्ठाईस सौ नब्बे किलोमीटर है। ध्यान रखिएगा आप सभी, कितना है? अट्ठाईस सौ नब्बे किलोमीटर। राष्ट्रीय जलमार्ग वन की लंबाई कितनी है? सोलह सौ बीस किलोमीटर। वहीं पर टू की बात किया जाए तो इसकी लंबाई जो है फ्रेंड आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर है। कितना? आठ सौ इक्यानवे किलोमीटर। और वहीं तीन की बात किया जाए तो ये तीन सौ पैंसठ किलोमीटर है। तो सबसे अधिक लंबा कौन है? राष्ट्रीय जलमार्ग फोर है। अगला है लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? तो right answer option number B हो जाएंगे वाराणसी में। ध्यान रखिएगा आप सभी। तो लाल बहादुर शास्त्री अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा कहाँ है? वाराणसी में। पटना में कौन सा हवाई अड्डा है? तो ध्यान रखिएगा आप सभी, पटना में जो है जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। कौन सा? जयप्रकाश नारायण अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। लखनऊ में कौन सा है? तो लखनऊ में चौधरी चरण सिंह अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। और कोलकाता में नेताजी सुभाष चंद्र बोस अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन उष्ण कटिबंधीय घास स्थल नहीं है फ्रेंड? तो राइट आंसर ऑप्शन में हो जाएंगे पंपास जो है फ्रेंड ये उष्ण कटिबंधीय नहीं है, ध्यान रखिएगा। ये क्या है? शीतोष्ण कटिबंधीय घास स्थल है। और ये कहाँ पाया जाता है? अर्जेंटीना में, अर्जेंटीना क्षेत्र में पाया जाता है पंपास। सवाना, कंपोस और लानोस ये सभी क्या है? उष्णकटिबंधीय हैं। देखिए सवाना जो है अफ्रीका क्षेत्र में पाया जाता है, कंपोस जो है फ्रेंड ये ब्राजील क्षेत्र में है, और लानोस जो है फ्रेंड ये वेनेजुएला क्षेत्र में है, जो कि एक उष्णकटिबंधीय घास स्थल है। अगला क्वेश्चन है कि प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया था? तो प्रथम पृथ्वी शिखर सम्मेलन का आयोजन जो किया गया था रियो डी जेनेरो में किया गया था, ब्राजील में, ध्यान रखिएगा आप सभी। और यह कब किया गया था? उन्नीस सौ बिरानवे में किया गया था संयुक्त राज्य अमेरिका द्वारा। किस लिए किया गया था? तो पर्यावरण तथा सतत विकास पर पहल करने के लिए किया गया था। अगला क्वेश्चन ये बन रहा है कि राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिक शोध संस्था निम्न में से कहाँ अवस्थित है? तो ये अवस्थित है नागपुर में, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो पर्यावरण, तो राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिक शोध संस्था जो है नागपुर में स्थित है। अगला है कि पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी कहाँ प्रारंभ किया गया था? तो ये ऑस्ट्रेलिया में प्रारंभ किया गया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी का जो प्रारंभ किया गया है ऑस्ट्रेलिया में किया गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक होते हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन में डी देंगे फाइटोप्लैंक्टन्स होते हैं, ध्यान रखिएगा आप सभी, समुद्री वातावरण में मुख्य प्राथमिक उत्पादक। अगला क्वेश्चन है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल निम्न में से किससे संबंधित है?
तो ये ओजोन परत के क्षय को रोकता है, ध्यान रखिएगा आप सभी। और ये ओजोन परत से संबंधित है, ध्यान रखिएगा आप सभी। जो ओजोन परत को हानि पहुंचा रहा है क्लोरोफ्लोरोकार्बन, उसे क्या करता है, हटाता है ये। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, निम्नलिखित में से कौन सी सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्ध थी फ्रेंड? तो याद रखिएगा आप सभी, सिंधु घाटी की सभ्यता अपने नगर नियोजन के लिए प्रसिद्धि, ध्यान रखिएगा। और सिंधु घाटी सभ्यता की दो मुख्य नगर थे, हड़प्पा और मोहनजोदड़ो थे। अगला क्वेश्चन है कि प्राचीन भारत के प्रसिद्ध शासक जिन्होंने अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपना लिया था, वो कौन थे? तो याद रखिएगा आप सभी, चंद्रगुप्त मौर्य। चंद्रगुप्त मौर्य ने अंतिम दिनों में जैन धर्म की दीक्षा ली थी। किससे? भद्रबाहु से। भद्रबाहु से जैन धर्म की दीक्षा ली थी और श्रवण बेलगोला जो कर्नाटक में पड़ते हैं वहीं पर इसकी मृत्यु हुई थी दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में। कब? दो सौ अंठानवे ईसा पूर्व में हुआ था। उपास रखा था और इसी में इसका शरीर त्यागा था। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कला ग्रीक बौद्धिक कला के नाम से भी जाना जाता है? तो गंधार कला को जाना जाता है। ऑप्शन में सी राइट आंसर रहेंगे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, चंगेज खान ने किसके शासनकाल में भारत की सीमाओं पर आक्रमण किया था? राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे इल्तुतमिश के शासनकाल में भारत की सीमाओं पर चंगेज खान ने आक्रमण किया था। तो option number D right answer रहेंगे। इसी के द्वारा कुतुब मीनार निर्माण कार्य को पूरा किया गया था और ये कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक के दामाद थे। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। अगला क्वेश्चन है कि दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश था। तो राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे लोधी वंश दिल्ली सल्तनत का अंतिम वंश था और 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था और इस युद्ध में क्या हुआ, लोधी वंश का हार हुआ था। किसका? इब्राहिम लोधी का। और उसके बाद मुगल वंश की स्थापना हुई थी। दिल्ली सल्तनत पे कुल पांच वंशों ने शासन किया था। कौन कौन सा था? गुलाम वंश था, उसके बाद जो है कि खिलजी वंश था, तुगलक वंश था, सैयद वंश था और लोधी वंश था। लोधी वंश अंतिम था। अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन में तिरसठ कर लेते हैं। अकबर द्वारा शुरू किया गया नया धर्म दीन ए इलाही का मूल उद्देश्य क्या था? तो इसका मुख्य उद्देश्य था विश्व बंधुत्व, ध्यान रखिएगा आप सभी। और इस धर्म को अपनाने वाला पहला हिंदू शासक बीरबल था। अगला क्वेश्चन है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। राइट आंसर ऑप्शन में दीजिएंगे बदरुद्दीन तैयबजी फ्रेंड। ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे और जो कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन जो हुआ था कब? अठारह सौ सतासी में, उसी समय बना था, ध्यान रखिएगा आप सभी। प्रथम अध्यक्ष कौन थे? श्री व्योमेश चंद्र बनर्जी थे, जो कि अठारह सौ पचासी में बना था और अठारह सौ पचासी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना भी हुई थी, ए ओ ह्यूम के द्वारा किया गया था। अगला क्वेश्चन है, साबरमती आश्रम की स्थापना गांधी जी द्वारा कब किया गया?
तो साबरमती आश्रम की स्थापना जो है फ्रेंड ये गांधी जी द्वारा 1917 में किया गया था और याद रखिएगा 1917 में ही चंपारण सत्याग्रह हुआ था। अगला है कि निम्न में से किस घटना के पहले सविनय अवज्ञा आंदोलन हुआ था? तो किस घटना से पहले जो है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन का शुरुआत हुआ था? तो ये हुआ था गांधी इरविन समझौता के पहले, ध्यान रखिएगा। गांधी इरविन समझौता कब हुआ था? 5 मार्च 1931 को हुआ था। 5 मार्च 1931 को हुआ था। पर सविनय अवज्ञा आंदोलन की शुरुआत कब हुई थी? 12 मार्च 1930 को हुई थी। 12 मार्च 1930 को हुई थी, ध्यान रखिएगा आप सभी। तो क्वेश्चन क्या कहा गया कि किस घटना के पहले सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू हुआ था? तो गांधी इरविन समझौता के पहले हुआ था, ध्यान रखिएगा आप सभी, 1930 में ही शुरू हुआ था। साइमन कमीशन कब आया था? तो ये 1928 में आया था, ध्यान रखिएगा आप सभी, भारत 1928 में आया था। और चोरा चोरी कांड कब हुआ था? 5 फरवरी 1922 को हुआ था, ध्यान रखिएगा आप सभी। और इसी में असहयोग आंदोलन को वापस लिया गया था। पूना पैकेट कब हुआ था? पूना पैकेट पर समझौता जो हुआ था ये 1932 में हुआ था। कब? 1932 में हुआ था। तो क्वेश्चन के हिसाब से गांधी इरविन समझौता होंगे, ध्यान रखिएगा आप सभी, क्योंकि आसपास में गांधी इरविन समझौता ही था। और साइमन कमीशन और चोरा चोरी कांड बहुत आगे हो जाता है। अगला क्वेश्चन है कि रविन्द्रनाथ टैगोर की गीतांजलि निम्न में से किसका संग्रह है? गीतांजलि के लिए रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ध्यान रखिएगा आप सभी। कब? 1913 में दिया गया था गीतांजलि के लिए। और इसमें जो है कि भाषा लिखी गई थी वो मुख्य रूप से बांग्ला भाषा थी और ये कविताओं का संग्रह है, याद रखिएगा। ए राइट आंसर है, किसका है? कविताओं का है। अगला क्वेश्चन है, भारत ने किस देश को हराकर पहली बार थॉमस कप का खिताब जीता? राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे इंडोनेशिया को हराकर पहली बार कौन सा खिताब जीता? थॉमस खिताब जीता था। अगला है कि हाल ही में भारत के नए मुख्य निर्वाचन आयुक्त किसे बनाया गया है? तो राइट आंसर ऑप्शन में भेजेंगे राजीव कुमार को बनाया गया है मुख्य निर्वाचन आयुक्त। ए राइट आंसर है फ्रेंड। अगला क्वेश्चन है कि दुनिया के पहले पहियों पर संग्रहालय का उद्घाटन भारत के किस शहर में किया गया है? तो ये जो किया गया है कोलकाता शहर में किया गया है, ध्यान रखिएगा आप सभी। अगला है कि अगला है टाटा आईपीएल 2022 का खिताब किस टीम ने जीता है फ्रेंड? तो आप सबको पता होंगे गुजरात टाइटंस ने जीता है। बी राइट आंसर रहेंगे।